तो आज की वीडियो में बेटा हम लोग देखेंगे कि पॉलिगन लाओ फोर्सिस ये बेटा कई बार बॉल टेक्निक के एक्स्टरनल एक्जाम में पूछा गया है ओके पॉलिगन लाओ फोर्सिस ये फिर बलों का बहभुज नियम तो इसको बटा आप इंपोर्टेंट लगा कर ही पढ़िएगा ओके और इस तरीके से हम आपको भी अब तयार करा देंगे इसका स्टेट्मेंट कि आपको दुबारा इसको पढ़ने की जरुवत ही नहीं करते हैं पॉलिगन लाओ फोर्सिस ये फिर बलों का बहभुज नियम और अभी तक जिन बच्चों ने भी मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया बटा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मेरे सभी वीडियो को प्रते एक वीडियो को लाश्ट तक दिखा करें ताक या कोई भी सवाल बोर्ड में या कोई भी कंपटिशन में गलत ना हो तो चलिए शुरू करते हैं पॉलिगन लाओ फोर्सिस ओके तो देखिए बटा इसका स्टेट्मेंट क्या कहता है कि पहले स्टेट्मेंट सुनेते हैं कि इस नियम के अनुसार यदि किसी पिंड पर कई बल एक साथ कार कर रहे हैं यदि किसी पिंड पर कई बल एक साथ कार कर रहे हैं तथा जब इन बलों को परिमाड एवं दिशा में तथा जब इन बलों को परिमाड एवं दिशा में किसी बहुभुश की सनलंगन बुजाओं द्वान रुपित किया सकता हो तब हम कह सकते हैं की बल आपके संतुलन में हैं फिर से सुन लेते हैं कि जब किसी पिंड पर कई बल एक साथ कार कर रहे हूं तथा प्रतेक बल को परिमाड एवा मदिसा में एक बावबुच की भुजाओं दुआरा निरुपित किया जा सकता हो तब हम कह सकते हैं कि बिंडु आपका याप बाड़ी आपकी संतुलन में है यह आपका पॉलिगन लाओपस है अब बात करते हैं इसको तरह सा ग्राफिकल रिप्रेजेंट कैसे करते हैं अग्राफिकल इसको एक्जामपल कैसे समझते हैं जिससे देखिए बेटा मैंने यू मान लिए कि कोई एक बॉड़ी है आपकी इस बॉड़ी की ऊपर आपके कई बल एफ इस तरीके समनते हैं तो इस body पर बिटा आपके कितने forces काम कर रहे हैं आप जो हम लोग फेगर देख रहे हैं इस body पर आपके उपर total पांच force कार कर रहे हैं तो इसका मतलब इस इन पांच forces जो भी एक polygon बनेगा बहुज बनेगा वो कैसा उसमें कितनी बुजाए होगी बिटा पांच ये समझ लीज किया सकता हो अगर किसी बहुज की सलनग में भुजाओं जो रहे हैं तो हम कह सकते हैं कि ये body या पिर जिस point पर ये forces आपके कार कर रहे हैं वो आपके संतलन में है तो देखते हैं कैसे कि जिसे ये मानलिया आपका force F1 है तो मानलिया कि कोई एक भुजा आपकी मानलिया A-B है उस भुजा को निरुपित कर रहा है आपका force F1 ओके ये force आपका F1 हो गया ओके इस point B से मानलिया कोई दूसरा force आपका के लिए यहां से बनके जा रहा है force F2 या line BC जो की force आपको force F2 को निरुपित कर रही है ओके इसी तरीके से एक आपका तीसरी line CD force F3 को निरुपित कर रह दिखिए F1 force यह हो गया F2 force यह हो गया F3 force यह हो गया ओके इसके बाद F4 force आपका यह चला गया आपका F4 यह भुझा D और E नोनपित कर रही भुझा vidéo इनोन स्कार्वार उकर है इसी तरीके से जो पांच्पां फोर्स है आपका जो पांच्पां फोर्स है तो लिए वाग बाड़ों को परिमाल और अ कर रहे थे और इन पांचों फर्स कौने मैं परिमाल ते लिए इसके लिए सवाल लेखेंगे नुमिर्कल इसको कैसे हम लोग इस figure से इस ग्राफ को बनाते हों के तो इसकी साहितर से अगर इसको जो इसमें नुपित करेंगे तो अगर इस close polygon बन जा रहा तो हम कह सकते हैं यह कि यह संतलन में है इसको हम लोग बोलते हैं आज के वीडियो में इतना ही आप कमेंट बॉक्सम मुझे कमेंट करके जरूर बताएगा विडियो आपको कैसा लगा अच्छा वीडियो आपको कैसा लगा ओके धन्यबाद